नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों UPSSSC ANM महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, UPSSSC ANM महिला फाइनल मेरिट कट ऑफ बहुत कम कम नंबर पाने वाले अभ्यर्थियों में खुशी की लहर। प्रतिदिन लगभग 200 से 250 अभ्यर्थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में फेल पाए जा रहे हैं। सभी संविदा अभ्यर्थियों को प्रथम वरीयता। दोस्तों मैं वन बाय वन सभी बताऊंगा आपको, बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या हो रहा है वो भी मैं बता रहा हूँ, कितने लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया और अभी कितने लोगों का बचा है, कैसे कैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अभ्यर्थी फेल हो रहे हैं, कौन-कौन से अभ्यर्थी वहाँ पर भी डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के लिए पहुँच गए हैं। मैं वीडियो के माध्यम से कई बार बताया था उन लोगों को, तब भी उसके बाद भी वो लोग गलतियाँ किए हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। शेयर करेंगे सभी एएनएम बहनों के पास यह न्यूज़ पहुंच जाएगी। और अभी जितने अभ्यर्थी डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराए हैं, अभी तक सुनने में यही आया है जिनका बहुत अच्छा सब कुछ रहा उनका डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो गया। मैं बार बार बता रहा था कि प्रपत्र प्रमाण पत्र जो है उसको अच्छे से भरें, तब जाके आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा। वहाँ पर दोस्तों स्कैनिंग भी हो रहा है, आपका एक एक स्पेलिंग भी देखा जा रहा है। मैं बार बार बताया था आप लोगों से कि स्पेलिंग के लिए आप एफिडेविट बनवा लीजिएगा। एफिडेविट बनवा लेंगे तो आपका वह निस्तारण दूर हो जाएगा, जो जो भी गलतियां हैं। और इसके बाद भी मैं आप लोगों से यही बताया था, जिन्होंने जीएनएम किया है वो कतई जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ना कराने जाएं। ऐसे अभ्यर्थी पहुंचे हैं, एएनएम बहनें पहुंची हैं, बहुत से अब बहनें इस तरह की हैं जो हाई स्कूल इंटर की हुई हैं, पेट की परीक्षा दी हैं, पेट में जो भी नंबर आया है उसके बाद भी वो लोग मुख्य परीक्षा भी दी, उनके पास एएनएम का डिप्लोमा नहीं है, रजिस्ट्रेशन नहीं है, इसलिए उनको भी वहाँ से भगा दिया जा रहा है। उनसे उनको भी कह दिया जा रहा है कि आप जाइए, आपसे कोई मतलब नहीं है। तो दोस्तों इस तरह से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में मैं आप लोग को बता रहा हूं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में इस तरह से 200-250 अभ्यर्थी प्रतिदिन जो है हट रहे हैं। अगर आप देखा जाए 9 तारीख से लेकर 18 तारीख तक, यानी आपके 9-10 दिन में जो डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो रहे हैं, अगर 300 अभ्यर्थी छट रहे हैं तो लगभग 3000 अभ्यर्थी तो ऐसे ही छट गए। 3000 अभ्यर्थी पहले से छटे हुए थे, 3000 फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में छटे, यानी कितने हो गए 6000। टोटल कितने अभ्यर्थियों ने परीक्षा दिया था? 17,731 अभ्यर्थियों ने, 17,000 समथिंग ने दिया था। अब 17 में से आप 6000 को निकाल दीजिए, कितना बचा? 11,000 समथिंग। अब ये मान के चलिए कि इतनी कम कट ऑफ जाएगी कि आपको मैं क्या बताऊं, बहुत कम कट ऑफ जा रही है।
आपको रियल और ऑथेंटिक न्यूज़ बता रहा हूँ। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आज तीसरा दिन है, तीसरे दिन को देख देखते हुए। और इसके बाद दोस्तों जो कम नंबर पाए हुए हैं अभ्यर्थी हैं उनको कोई दिक्कत नहीं है, उनका भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है। अच्छे से अगर हो गया है तो वह जरूर सेलेक्ट होने के पात्र रहेंगे। और इसके साथ संविदा अभ्यर्थियों की में खुशी की लहर है, उनको तो ऑलरेडी वेटेज मिला है तीन नंबर, छः नंबर, बारह नंबर, पंद्रह, मैक्सिमम पंद्रह नंबर। जो अभ्यर्थी दस नंबर, पंद्रह नंबर पाए हैं संविदा के, उनको जो है उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है। अगर दस नंबर भी पाए हैं और पंद्रह नंबर उनको अगर वेटेज मिल जा रहा है तो हो जा रहा है पच्चीस नंबर। प्रथम वरीयता संविदा अभ्यर्थियों के लिए है। उसके बाद फिर जो है फ्रेशर अभ्यर्थियों को दी जाएगी। जो सीटें संविदा से बचेंगी वह फ्रेशर में जाएंगी, क्षैतिज आरक्षण को देखते हुए। मैं बार बार अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताया था कि रियल और ऑथेंटिक न्यूज पाने के लिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करेंगे तो सबसे पहले आपके पास यह वीडियो पहुंचेगी। मैं जितने पॉइंट आप लोग को बताया था सभी पॉइंट सही निकल रहे हैं। बायोमेट्रिक भी हो रहा है वहां पर, और इसके साथ में जितने डॉक्यूमेंट है बहुत अच्छे से चेकिंग भी हो रही है। जो अभ्यर्थी मेरे वीडियो के माध्यम से मेरे वीडियो को फॉलो किए, जितना मैं नियम बताया था अगर उन्होंने फॉलो किया है तो उनका डॉक्यूमेंट रुका नहीं है, बहुत अच्छे से वेरीफाई हो गया है। तो दोस्तों अभी मौका है, अट्ठारह तारीख तक के जितने भी अभ्यर्थी हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जिन लोगों का अभिलेख परीक्षण नहीं हुआ वह लोग भी, क्योंकि मैं पर डे जो है अपडेट आप लोगों को देता रहूंगा किस हिसाब से क्या चल रहा है वहां पर। और कट ऑफ बहुत कम जाएगी। रिजल्ट तो आपको इसी जून के लास्ट वीक में देखने को मिलेगा, जुलाई में आप लोग को ज्वाइनिंग। तो दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट है। ठीक है दोस्तों, वीडियो को आप शेयर करिएगा, एक लाइक कर दीजिएगा रियल और ऑथेंटिक न्यूज पाने के लिए, और सब्सक्राइब ना किए हो चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।